गाउं में फैशन शो शेहर की फैशन डिजाइनर रितु की शादी गाउं की जमिनदार शेर सिंग से हो जाती है लिकिन शेहरी कामकाजी रितु का गाउं में मन नहीं लगता क्या सासुमा ये गाउं में तो कुछ नहीं है मेरा दिल ही नहीं लगता यहाँ क्या करूँ मैं अरे बेटा जहां पती का कारोबार बीबी तो वहीं अच्छी लगती है ना अब हम लोग इतने पैसे वाले हैं कि गाउं में मेरे बेटे लाएक लड़की ही नहीं मिली अरे माम मैं तो ये बोल रही हूँ कि क्या करूँ जिसे मेरा थुड़ा दिल लगे अरे बेटा मैं भी शहर की थी यहां कर मैंने गाउं में स्कूल खोल लिया बच्चों को पढ़ाती थी तो मन लग जाता था तु भी कुछ देख ले जिससे गाउं की बहु बेटियों का भला हो जाए और तेरे जमीनदार ससुर जी का नाम भी हो जाए अरे तु क्या करती फैशन डेजाइनिंग वाले कपड़ों को गाउं की और तो पर कैसे ट्रॉई करती लेकिन एक दिन अरे क्या बात है डालिंग बड़ी जल्दी उठ गई और ये हाथ में फैवी कॉल और कागस कहा जा रही हो मैंने सूच लिया है कि मैं अपना फैशन बुटिक खुलूंगी गाउं की और तो को सजा धजा कर फैशन शो करूंगी और यहां की औरतों को भी शेहर के फैशन से वाकिफ करवाऊंगी फैशन और यहां की औरते अरे इन लोगों को तो बस चूला चौका आता है खाली समय में एक दूसरे के सर से जुए निकालती है या फिर अचार पापड बनाती है इन लोगों के बस के नहीं है फैशन को समझना लेकिन रीतु मानती नहीं वो पूरे गाउं में पोस्टर चिपका देती है कि किसी को भी नए डिजाइन की कपड़े पहनने का शौक है तो जल्दी जमिंदार की बहुसे मिले लेकिन रीतु की दुकान में दो दिनों तक तो कोई आता ही नहीं पर एक दिन अरे कमला क्या हुआ क्या देख रही हो यह पूतल है देख रहा है दीदी क्या दीख रहा है इस मैसा अब देखो तो दीदी यह पूतला मेरे जासा ही है ना पतला दुबला लंबा बस मैं काली आ रही है गोरा तु ये बता इस पुतले के कपड़े तुझे कैसे लग रहे हैं रहा कपड़े तु बहुत सुन दरा दे लेकर न तू न बस कल इसी समय आ जाना और अपने जैसी दो तीन और को भी ले आना अगले दिन कमला दो लड़कियो को लेकर आ जाती है रितो उन लोगों को अपने हाथ के सिले कपड़े पहनाती है और घर भीज देती है उन लोगों को गाउं की दूसरी औरतें भी देखती है और फिर क्या अगले दिन रितो जब दुकान खूलती है तो सामने बहुत सी औरतें उसके बनाएं डिजाइनर पहने को तयार खड़ी होती है तुम लोगों को कपड़े के साथ ही हलकी मेकप और स्किन केर की भी क्लास देनी पड़ेगी रितु गाउं की औरतों को फैशन का ज्यान देने में लग जाती है एक दिन रितु का पती कहता है अरे रितु तुम्हारी फोटो पेपर में आई है क्यों भई ऐसा क्या कर दिया मैंने क्या लिखा है अरे लिखा है गाउं में होगा अब फैशन वीक अरे हाँ कलना कोई फोन आया था मीडिया वालों का तो मैंने भी बोल दिया, कि fashion show तो अब गाउं में होगा, लग रहा है उसी की खबर बना दिये, तब ही रितु को एक phone आता है, हलो, कौन बोल रहा है, ची मैं कामिया बात कर रही हूँ, लग में fashion week से, हम लोगोंने आपका काम देखा, हम शेहर वोसिस गाउं का fashion theme में एक fashion show आपकी गाउं में करना चाते हैं, अरे वा, ये तो बहुत इची बात है, मैं अपनी models के साथ show में हिस्सा ज़रूर लोगी, बस, अब क्या था, वो दिन भी आ जाता है, जब रितु की गाउं की गोरी, शेहर की छोरी के साथ, stage show में हिस्सा लेती है, शो के बात, अरे आपकी वो जो collection है ना, मैं उसकी पूरी series खरीदना चाती हूँ, सच में, आपने वो कपड़े design करें, जो आज की लोग आसानी से घर और बाजार में पहन सकते हैं, और budget में भी है, हम भारतियों के लिए तो ये design best है जी, वैसे आपने क्या सोच कर ये कपड़े बनाएं, और आप इसे कितना आगया और लेकर जाना चाहती हैं, औरते और fashion एक दुसरे के परियाएवाची है, तो ये किस दे कहा, कि गाओं की औरतों को designer कपड़े पहनने का हक नहीं, मेरा मानना है कि शौक सभी औरतों में होता है, जरूरत है तो बस उसे जगाने की, उनकी हिसाब और बज़ट के कपड़ों की जो मैंने बनाएं और सब को पसंद भी आएं, अब रितों का गाओं हर जगर प्रसीद है, ना सिर्फ रितों के लिए, बलकि वहां की औरतों की फैशन के लिए भी,